Dear friends, even today, let's give our whole heart to the Lord.
प्रिय मित्रों, आइए आज के दिन भी हम अपना पूरा हृदय परमेश्वर को दें
And He will fill it wholeheartedly and give it back to you.
और वो मन से आपको उसे भर करके वापस लौटाएगा
And we will receive His words of joy in our heart.
और हम अपने हृदय में उसके आनंद के वचनों को प्राप्त करेंगे।
Today, as per Ephesians 4:15, God speaks to us.
और आज इफिसी 4 वचन 15 के अनुसार परमेश्वर हमसे कह रहे हैं
Speaking the truth in love,
कि हम प्रेम में सच्चाई से चलते हुए
we will in all things grow up into Him who is the head, that is Christ.
हम सब बातों में उसमें जो सिर है अर्थात मसीह में बढ़ते जाएं।
In all things we will grow up into Him.
हाँ, सब बातों में हम मसीह में बढ़ते जाएंगे।
God is giving you a season to grow in Him.
परमेश्वर आपको एक अवसर दे रहे हैं कि आप उसमें बढ़ते चले जाएं।
He's taking you to the next level in Christ.
आपको वो मसीह में एक अगले स्तर पर ले जा रहे हैं।
Nowadays, we hear many people coming to us for prayer asking, I want spiritual increase.
आजकल हम देखते हैं बहुत से लोग हमारे पास आते हैं और कहते हैं मुझे आत्मिक वृद्धि चाहिए,
And that moment we feel the joy of the Lord for that request.
और उस निवेदन के कारण से हमें परमेश्वर का आनंद महसूस होता है और परमेश्वर उन्हें भर देते हैं।
And God fills them. Such people who come to us for prayer today, when we go back to that city and see them in the prayer tower,
और ऐसे लोग जो हमारे पास प्रार्थना के लिए आते हैं, हम जब उनके शहर वापस जाते हैं तो आज उन्हें प्रार्थना भवन में हम पाते हैं
we see them being used by the Lord and bringing the word of God to other people
और हम उन्हें परमेश्वर के द्वारा काम में लाए जाते और औरों को वचन देते हुए देखते हैं,
so confidently
बहुत ही विश्वास के साथ। वो भी
and worshipping the Lord and bringing His presence to the people.
हम उन्हें आराधना करते हैं और लोगों में परमेश्वर की उपस्थिति को लाते देखते हैं।
They are being used mightily.
वे सामर्थ के साथ काम में लाए जा रहे हैं।
Yes, God will make us also grow in the gifts of the Holy Spirit as per 1 Corinthians 12:8.
और जैसा पहला कुरिन्थी 12:8 कहता है, परमेश्वर हमें भी आत्मा के वरदानों में बढ़ाएंगे।
You will receive the gifts of increase and the gifts of power,
आप जो है सामर्थ की आत्मा में उस बढ़त की आत्मा को पाएंगे
and you will increase in Him.
और आप उसमें बढ़ते जाएंगे।
In the same way, He makes us increase in our character also,
वैसे ही वो हमारे चरित्र में भी हमें बढ़ाता है
to reflect Jesus more
ताकि हम यीशु को और भी ज्यादा प्रदर्शित करें,
as we receive the fruit of the Spirit, as in Galatians 5:22.
जैसे कि गलाती 5:22 में हम उस पवित्र आत्मा के फलों को प्राप्त करते हैं।
You will show love, you will show joy and peace.
आप दूसरों को प्रेम आनंद और शांति प्रदर्शित करेंगे।
Kindness and patience.
वैसे आप उन्हें दया और धीरज दिखाएंगे।
Yes, you will reflect Jesus
हाँ, आप यीशु को प्रतिबिंबित करेंगे और उससे भी बढ़ करके
even more. And you will increase in the knowledge of the Lord also,
आप प्रभु के ज्ञान में भी बढ़ते चले जाएंगे।
knowing Him from the scriptures in the Bible,
आप उसे शास्त्रों और बाइबल से और भी जानेंगे।
reading more and more and understanding Him,
आप जब उसको और भी ज्यादा पढ़ेंगे और और ज्यादा समझेंगे
and knowing about Him through the experiences God leads you in your life,
और आपके जीवन में परमेश्वर जो अनुभव लाएगा उसके द्वारा से आप उसे जानेंगे।
through His miracles, seeing the power of the Lord and understanding.
आप उसके चमत्कारों के द्वारा परमेश्वर की सामर्थ को देख करके उसे समझेंगे
And finally, you will feel more of Him within you also.
और आखिर में आप अपने अंदर में उसको और भी ज्यादा महसूस करेंगे।
Growing in the joy of the Lord.
आप प्रभु के आनंद में बढ़ते जाएंगे।
Growing, receiving more love from Jesus,
आप बढ़ते जाएंगे यीशु से और प्रेम को प्राप्त करके।
more anointing of the Holy Spirit and hearing His voice,
आप पवित्र आत्मा के और अभिषेक को पाएंगे और आप उसे और भी ज्यादा सुनेंगे।
increasing in feeling Jesus within you.
आप बढ़ते जाएंगे और यीशु को अपने अंदर में महसूस करेंगे।
So all these things God is giving you to grow up in Him.
और परमेश्वर ये सब कुछ आपको दे रहा है ताकि आप उसमें बढ़ते चले जाएं।
Shall we claim it?
आइए हम उसका दावा करें।
Lord, right now, pour your Spirit upon us one more time.
प्रभु जी, इसी समय एक बार फिर से अपनी आत्मा को हम में से हर एक पर उंडेलें।
Take us to the next level, Lord.
प्रभु जी, आप हमें एक अगले स्तर पर ले जाएं।
Let us receive more of you.
होने दें कि हम आपको और ज्यादा पाएं,
Let us understand more about you.
हम आपके बारे में और भी समझने पाएं,
Let us reflect your character and your heart to the people.
हम लोगों को आपका चरित्र और आपका हृदय दिखाने पाएं।
Let us have your power to free your people,
आपका सामर्थ्य हमें दें कि हम आपके लोगों को छुटकारा दें,
to minister with more power.
ताकि हम और सामर्थ्य के साथ सेवकाई करें।
Help us rise up.
हमें सहायता करें उठने में,
Help us grow in you.
आप में बढ़ने में हमारी सहायता करें
Help us increase in a tremendous measure.
और बहुतायत से बढ़ने में हमारी सहायता करें।
Bless your children, Lord.
अपने बच्चों को आशीष दें प्रभु जी।
Let them be transformed into more glory in the Lord.
उन्हें दें कि वो प्रभु में और भी महिमा में बदलते चले जाएं
Be filled with your glorious presence.
और आपकी महिमा में उपस्थिति से वो भर जाएं।
We receive you, Lord.
हम आपको स्वीकारते हैं प्रभु, यीशु के नाम में प्रार्थना मांगते हैं, आमीन।
In Jesus' name. Amen. What a great privilege this is in the Lord.
ये प्रभु में हमारे लिए कैसा सौभाग्य है
Growing up more in Jesus.
कि हम यीशु में और बढ़ सकते हैं और यह उसने आपको दिया है।
He has given it to you.